इस लेक्चर के अंदर जनाब वाला आपको मैं flask को इंस्टॉल करना बताऊंगा। flask से हम वेब ऐप्स बनाएंगे और installation के फ़ौरन बाद हम एक छोटी सी हेलो वर्ल्ड या codanics के नाम की एक ऐप बनाएंगे जिसको हम बाद में चलाना भी सीखेंगे। अगर आपने स्ट्रीमलिट के सारे लेक्चर मेरे देखे हुए हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है छः माह के कोर्स के अंदर, तो आपके लिए ये इंतहाई आसान तरीन मैं बोलूँगा ये लैंग्वेज होगी जो आप आप सीखने वाले हैं। लैंग्वेज नहीं बल्कि लाइब्रेरी या वर्क फ्लो होगा। सो लेट्स बिगिन। सबसे पहले जनाबे वाला यहाँ पे हम जाते हैं, installation के तरीके पे जाते हैं और बिलीव मी इनका जो installation का तरीका इन्होंने बताया हुआ है ना, that I don't really like that, ठीक है। और मैंने एक अपना तरीका जो है उसको यहाँ पे लेके आता हूँ। मैं अपनी स्क्रीन दूसरी आपके साथ शेयर करता हूँ यहाँ पे। And here what we are going to do, मैं यहाँ पे अपना टर्मिनल ओपन करता हूँ, न्यू टर्मिनल। ये मेरे पास टर्मिनल आ गया और यहाँ पे मैं सारे इन्वायरमेंट जो है वो पहले डीएक्टिवेट कर देता हूँ। मैंने कोंडा भी इंस्टॉल किया हुआ है, मैंने माम्बा भी इंस्टॉल किया हुआ है। So I am going to deactivate all those. मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको installation का तरीका सही से नज़र आए। तो इसमें सबसे पहले मैंने माम्बा ई एन वी लिस्ट करके दिखाता हूँ जो मेरे इन्वायरमेंट है। ये मेरे इन्वायरमेंट है, इसमें कोई भी flask इन्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। सो मैं अब यहाँ पे एक इन्वायरमेंट बनाऊंगा, कंट्रोल एल पहले करता हूँ ताकि मेरा सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो जाए। Because I am using MacBook, आपके पास ये स्ट्रीमलिट के ऊपर, आपके पास ये टर्मिनल के अंदर गिट बैश होनी चाहिए। गिट बैश, मेरे पास मैकबुक है तो मैं Unix based system already use कर रहा हूँ। अगर आप बैश पे क्लिक करेंगे तो आपके पास terminal something like this bash वाला आ जाएगा। So it's totally up to you आप ऐसे कैसे यूज़ करते हैं। यहाँ पे मैं mamba create minus n flask underscore environment ये मैं लिखता हूँ। आप माम्बा की जगह कोंडा लिख देंगे क्योंकि आपके पास कोंडा आपने इंस्टॉल किया होगा। So conda create minus n flask underscore n v E N V, और मैं यहाँ पे साथ ही python equal equal three point eleven को इंस्टॉल करता हूँ, ठीक है। साथ ही माइनस वाई लिख देता हूँ। ये एक छोटी सी कमांड है which can help you to understand कि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं। माम्बा क्रिएट ये एक इन्वायरमेंट बनाएगा flask इन्वायरमेंट के नाम से, साथ ही उसके अंदर python इंस्टॉल कर देगा थ्री पॉइंट इलेवन। माइनस वाई क्यों बोला है? क्योंकि जब installation के दौरान वो येस की कमांड पूछता है तो मैंने यहीं पे माइनस वाई लगा दिया कि भाई मेरी तरफ से हाँ ही है, ठीक है। लेट्स रन. मैं इसको रन करता हूँ और मेरे पास क्योंकि माम्बा चल रहा है तो इस वजह से मेरे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म की installation आ रही होगी। आपके पास कोंडा होगा तो कोंडा ने इसको सेपरेट डिफरेंट वे में लेके चलना है। So don't worry about anything. क्यों? क्योंकि एट द एंड आपके पास installation होना ज़रूरी है। जैसे ये हमारे पास installation हो रही है तो हम क्या करेंगे, अपना इन्वायरमेंट जो हम क्रिएट कर रहे हैं और साथ ही उसके अंदर python इंस्टॉल कर रहे हैं। और python इंस्टॉल करने के बाद हम flask को इंस्टॉल करेंगे और flask को इंस्टॉल करने के लिए भी हम माम्बा को ही यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि फिर ऑटोमेटिकली इसकी सारी डिपेंडेंसीज भी इसके अंदर इंस्टॉल हो जाएंगी।
So for installation we need to be very careful whenever we are doing something. So पहली चीज़ आपको वर्चुअल इन्वायरमेंट बनाना है। वो इन्वायरमेंट कोंडा इन्वायरमेंट भी हो सकता है, माम्बा इन्वायरमेंट भी हो सकता है, वो python का भी हो सकता है। python के इन्वायरमेंट के बारे में मैंने अभी बात नहीं की, so we are not going to discuss that, but on the other side we are installing that into a separate Conda environment. Conda environment हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। रीज़न बिहाइंड दैट, क्योंकि कोंडा इन्वायरमेंट हमें ईजीली सारे के सारे इन्वायरमेंट को मैनेज करने में हेल्प करता है, and then we can also use different kind of Jupyter kernels based on that, जो हम पहले दिन से करते आ रहे हैं अपने छः माह के कोर्स के अंदर। अगर आपने वो कोर्स नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उसे देख सकते हैं। यहाँ पे installation चल रही है, ठीक है। I am really excited about this course and and believe me, मैंने अभी तक अपने चैनल पे flask नहीं पढ़ाया, लेकिन I am working on Flask for many years. So अब आपको समझ आएगी कि flask क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ये एडवांस लेवल की एक लाइब्रेरी है, इस वजह से ये छः माह के कोर्स के अंदर मैंने इसे इंक्लूड किया, पहले मैंने नहीं पढ़ाया। रीज़न बिहाइंड दैट, क्योंकि बेसिक लोगों को आती नहीं है, बेसिक को वो समझते नहीं है, स्ट्रीमलिट पे काम नहीं करते और आगे चलने की सोचते हैं। तो मैंने क्या किया, पहले सारी बेसिक सिखाई है and now we are learning this course. By the way, जिनको नहीं पता, डिस्क्रिप्शन के अंदर ना छः माह के कोर्स का लिंक मैंने फ्री में दे दिया हुआ है, जाओ ऐश करो अंटिल अप्रैल 2024। उसके बाद इसकी थोड़ी सी मिनिमल प्राइस होगी, उस वहाँ तक फ्री है। लें जनाब, मेरे पास इंस्टॉल हो गया python. अब यहाँ पे मैं माम्बा, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे नीचे नज़र रखिएगा, यहाँ पे यहाँ पे मेरा माउस नज़र आ रहा है, माम्बा एक्टिवेट, यहाँ पे मैं लिखता हूँ flask underscore E N V, ये मेरे पास माम्बा एक्टिवेट हो गया। अब यहाँ पे मैं माम्बा इंस्टॉल flask लिखूँगा और साथ में माइनस वाई लगाऊंगा। क्यों? Because now I have to install Flask inside this Flask environment. Python हो गया मेरे पास, अब माम्बा के थ्रू मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। माम्बा के थ्रू इंस्टॉल करने का फ़ायदा ये है कि जनाब अली इसकी सारी डिपेंडेंसीज ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जानी है, and it will take a little bit of time for installation, but at the end it will help you to understand कि किस तरीके से लाइब्रेरीज़ को हम एक जगह पे इंस्टॉल करते हैं। और मैं फिर आपको बताता चलूँ, flask को अगर आप सीख जाते हैं, मैं एक लफ्ज़ यूज़ करूँगा बंदे के पुत्रों की तरह, वह मतलब ट्रेडिशनल लफ्ज़ है, इसमें कोई किसी के लिए बुरा नहीं मैं बोल रहा। बंदे के पुत्रों की तरह से मुराद ये है कि अगर आप सही तरीके से इसको समझ के असाइनमेंट्स करते हैं, flask पे मास्टर करते हैं ख़ुद को, आपको जॉब मार्केट में और ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। एक सादा डेटा साइंटिस्ट होता है, मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, एक सादा रोटी होती है, एक कीमे वाली होती है, फिर एक कीमे वाला नान होता है। सो तीनों में फ़र्क तो है ना, भरना तो तीनों ने पेट ही है, लेकिन इन तीनों की क्वालिटीज़ में फ़र्क होता है। सो जनाबे वाला, हमारी यहाँ पे flask मैडम साहिबा इंस्टॉल हो चुकी हैं, and now we are going to use के किस तरीके से हमने flask को यूज़ करना है। मैं इस टर्मिनल को थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ और यहाँ से इसको थोड़ा सा नीचे ले आता हूँ, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, मैं यहाँ से एक डायरेक्टरी पीछे जाता हूँ अब हम लेफ्ट साइड पे जाएंगे, यहाँ पे एक फोल्डर मैं क्रिएट करूँगा नया, पंद्रह नंबर फोल्डर मैं यहाँ पे क्रिएट करने वाला हूँ, पंद्रह अंडरस्कोर flask वेब ऐप्स। ये मैंने पंद्रह नंबर फोल्डर क्रिएट किया। अब इसके अंदर एक और फोल्डर क्रिएट करूँगा ज़ीरो वन बेसिक्स वाला, ठीक है। अब बेसिक्स के अंदर हम अगेन वही चीज़ बनाएंगे ऐप डॉट पाई की, ठीक है। सो जैसे हम, अ, स्ट्रीमलिट की बनाते थे, यहाँ पे भी हमने ऐप डॉट पाई की एक ऐप बना ली। अब यहाँ से इसको मैं इस तरीके से बंद कर लेता हूँ। अब आपको एक तरीकाकार मैं दिखाने लगा हूँ कि किस तरीके से आप ऐप को लेके चल सकते हैं and how you can test कि आपकी ऐप बन गई है या नहीं बनी। और इसका बेहतरीन तरीका क्या होता है कि आप वेबसाइट पे जाएं, वेबसाइट पे जाने के बाद आप, अ, यहाँ पे flask की मेन पेज पे चले जाएं। flask के मेन पेज पे जाने के बाद now you will see a big difference. यहाँ पे, अ, क्विक स्टार्ट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, ठीक है। क्विक स्टार्ट के ऊपर जब आप क्लिक करते हैं आफ्टर installation, क्योंकि हमने installation कर ली है, तो यहाँ पे आपको एक छोटी सी ऐप, मुन्नी सी ऐप का कोड मिलता है, ठीक है। अब इसी ऐप को मैं कोड को वापस जाता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब आप गौर करें, यहाँ से मैं अपना जो flask वाला इन्वायरमेंट है उसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। Okay, now you can see कि फ्रॉम flask इंपोर्ट हमने flask कर ली है, ठीक है। ऐप का जो हमारे पास है इज इक्वल टू flask, इस तरीके से हमने ऐप यहाँ पे स्टार्ट कर लिया। And, uh, now you can see कि हमने यहाँ पे रूट बताया है कि जो डायरेक्टरी हमारे पास मौजूद है इसी के अंदर इस ऐप को रन करना है, ठीक है। और ऐप का जो हमने बेसिकली हेलो वर्ल्ड के नाम से एक डिफाइन फंक्शन कर दिया which will return hello world at the end. तो बेसिकली ये हमने कोड पूरे का पूरा उठाया सिर्फ चेक करने के लिए कि हमारा flask का इन्वायरमेंट सही चल रहा है कि नहीं। Now what you have to do, you have to go inside that fifteen number folder and zero one basic. तो मैं यहाँ पे सी डी लिख के डाउन देयर, यहाँ पे जहाँ पे मैं नज़र आ रहा हूँ आपको, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ और इसको थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, बल्कि जूम आउट करता हूँ। सी डी लिख के यहाँ पे पंद्रह नंबर फोल्डर के अंदर ज़ीरो वन के अंदर मैं चला गया। अब जहाँ पे ये ऐप डॉट पाई पड़ी हुई है ना, यहीं पे मैंने लिखना है flask space run, that's it. ये दो चीज़ें मैंने लिखनी है, flask स्पेस रन। अब मैं इसको एंटर करता हूँ and now what it will do, it will take all the things जो यहाँ पे बताई गई हैं। ओके, कोई मसला नहीं है। और यहाँ पे ये बता रहा है this is a development server, do not use it in a production deployment, use a production W S G I server instead. इसके बारे में बाद में बात करेंगे, बट फॉर नाउ अब आपकी जो ऐप है ना वो रन कर रही है इस एड्रेस के ऊपर, एच टी टी पी, और ये आपका लोकल आई पी है, इसके ऊपर ये ऐप रन कर रही है। पहले क्या होता था, स्ट्रीमलिट ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक नया लिंक ओपन कर देती थी जो अब ओपन नहीं हुआ। But we what we can do, we can right click this, या इसके ऊपर आप क्लिक करते हैं या आप इसको कॉपी कर लें। कॉपी करने के बाद वापस अपने ब्राउज़र में जाएं, यहाँ पे जाने के बाद इस लिंक को ओपन कर लें एंड here you go, ये रही जी आपकी एक ऐप, ये रही ऐप, ठीक है। इसको मैं जूम इन कर देता हूँ, ये आपकी ऐप यहाँ पे बन गई है, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे ऐप को बनाया, you can see कि ये बेसिकली ये वाला कोड जो है ये हमें ऐप बनाने में हेल्प कर रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे कुछ और भी लिखते जाएं, फॉर एग्जांपल हेलो वर्ल्ड लिखने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ we are learning coding with codanics. इसको मैं कंट्रोल एस करता हूँ। कंट्रोल एस करने के बाद let's see अगर मैं पेज को रिफ़्रेश करता हूँ तो कोई मेरे पास चेंज आती है कि नहीं आती, और usually it doesn't happen in that way. And I will see कि मुझे ये दोबारा से इसको ओपन करना पड़ता है कि नहीं। Verification H T T P failed, यहाँ से मैं इसको क्लोज करता हूँ, दोबारा से रन करता हूँ and then yes, now it's working fine. By the way इसको भी हम रिजॉल्व कर लेंगे, तो ये हमारा टेक्स्ट अगर यहाँ पे लिखा आ रहा है then everything is working correctly fine. अब हमने क्या करना है, हमने एक प्रॉम्प्ट लिखना है और उस प्रॉम्प्ट के थ्रू ये इस ऐप को जनरेट करेंगे। कैसे प्रॉम्प्ट लिखना है, मैं अगेन चैट जीपीटी के प्लस अकाउंट में जाता हूँ जिसमें हमारे पास चैट जीपीटी फोर पड़ा हुआ है, and now we are going to create an app. So मैं यहाँ पे लिखता हूँ show, okay, act as a developer who is expert in Flask web app development, ठीक है, create a web app which shows us, which downloads, downloads the data from sns.load dataset named iris and then do some basic EDA analysis, analysis inside the app and show plots. एवं मैं रॉ सी एक ऐप बना रहा हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ show me the complete code for this app in one code snippet, also give me the libraries used in the app. मैं इसको जनाब रन करता हूँ। ये मैंने एक छोटा सा प्रॉम्प्ट लिखा जस्ट टू शो यू कि आपको अगर coding नहीं आती, installation आपने कर ली है, so you can do whatever you want to do using क्या आपकी जनाबे वाला flask. तो अभी मेरे पास यहाँ पे ना तो सीबॉर्न इंस्टॉल है इस एनवायरनमेंट के अंदर, ना ही मेरे पास पांडास इंस्टॉल है। तो मीन वाइल जब मेरे पास वो कोड फाइनल बता रहा है तो मैं यहाँ पे installation कर लेता हूँ, pip install pandas numpy stream, seaborn matplotlib और इन तीन चार लाइब्रेरीज को मैं यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ because I need those to create that app. वापस हम ऐप पे जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास अब कोड आ रहा है। तो ये flask जनाबे वाला ये काम करेगी, रेंडर टेम्पलेट, और इसके अंदर हमारे पास ये लाइब्रेरीज यूज़ होंगी। App dot, app is equal to flask underscore underscore name underscore underscore आ जाएगा। फिर हमारे पास जनाब यहाँ पे गेट आयरस डेटा का एक फंक्शन बना, प्लॉट आयरस डेटा का एक फंक्शन बना, और उसके बाद save the plots to, to, uh, to a bytes buffer वो वाला फंक्शन बना। एंड एट द एंड हमारे पास प्लॉट का यूआरएल बना। एंड एट द एंड हमारे पास जो ऐप है उसको हमने रूट किया सेम डायरेक्टरी के अंदर जिसके अंदर हम काम कर रहे हैं। तो iris data is equal to get iris data, functions की बेस पे काम चल रहा है। यहाँ पे प्लॉट आ जाएगा एंड then हमारे पास यहाँ पे एक टेम्पलेट रेंडर होके फाइनल हमारे पास ऐप आ जाएगी। Debug is equal to true हमने इस वजह से किया हुआ है because we want to debug this thing. और इसके बाद for this code to run you need an H T M L template name index dot H T M L located in the templates folder within your project directory. ठीक है, सो आपको क्या चाहिए यहाँ पे प्रोजेक्ट डायरेक्टरी के अंदर आपको सिंपल सा टेम्पलेट चाहिए होगा index dot H T M L का, this one, and then you have to install the libraries and then you can run. तो अभी आपने सिर्फ ऐप नहीं बनानी, ऐप के अंदर ये एच टी एम एल का index dot H T M L भी बनाना है प्रोजेक्ट डायरेक्टरी के अंदर। नाउ वी विल सी कि ये सारा काम कैसे करता है। I will try my best कि इसको हम किस तरीके से काम करते हैं। Okay, so first thing first, पहले मैं क्या करता हूँ, अपने वी एस कोड के ऊपर जाता हूँ। पहली ऐप हमने बना ली थी बल्कि बेसिक सी, तो मैं इसके बाद ज़ीरो टू के नाम से यहाँ पे ई डी ए ऐप बनाता हूँ। ठीक है, ये हमारा प्रोजेक्ट फोल्डर है बेसिकली ई डी ए ऐप। इसके अंदर मैं बनाता हूँ ऐप डॉट पाई। ठीक है, और इसी के अंदर हमने क्या करना है, index dot H T M L को लोकेट करना है in the templates folder within your project directory. Templates folder के अंदर विद इन योर प्रोजेक्ट डायरेक्टरी मैं यहाँ पे बनाता हूँ टेम्पलेट्स, और यहाँ पे हमने बनाना है index dot H T M L file. ठीक है, और एच टी एम एल फाइल के अंदर ये वाला कोड हमने सेव कर देना है। मैं यहाँ पे इसको सेव कर देता हूँ। ठीक है, और ये कोड कैसा दिख रहा है, अगर मैं थोड़ा सा जूम आउट करूँ, I can show you actually. तो ये कोड सिर्फ ये काम कर रहा है, हमें एक हेडिंग बना के दे रहा है एच टी एम एल को यूज़ करके। एच टी एम एल एक लैंग्वेज है जिस पे हम टाइम नहीं लगाने वाले सीखने के लिए, सीखने का तरीका मैं आपको बता दूंगा, बट वी विल सी ये कैसे काम करती है। After that I will just copy this code. मुझे नहीं पता ये ठीक है गलत है, वी विल सी दैट। वापस अपने आते हैं जी जनाबे वाला, आ, रेपोजिटरी के ऊपर, ऐप डॉट पाई के अंदर इसे मैं सेव कर देता हूँ। मैंने कर दिया सेव। नीचे से मैं एक डायरेक्टरी वापस जाता हूँ, यहाँ पे अब ज़ीरो टू के अंदर जाके हम flask रन को रन करेंगे, लेकिन don't forget to save this thing first. मैं इसको रन करता हूँ, जनाबे वाला ये मैंने रन कर दिया। जैसे मैंने रन किया यू विल सी कि हमारे पास पाई कैश यहाँ पे कैश बन जाती है and then it takes some time to run the app. तो यहाँ पे जनाबे वाला ये मैंने रन की कमांड चलाई है, it's still running. We will see कि ये कितना टाइम लेती है एंड हाउ इट वर्क्स। जैसे हमारे पास यहाँ पे, अ, वो लिंक आएगा देन वी विल सी कि if everything is working fine और नॉट। और बेसिकली अगर आपको, अ, flask को यूज़ करना है तो most of the time it takes some time to develop the app. Fast API इससे तेज़ चलती है और जेंगो के अंदर आप इसको और भी ते-, तेज़ी से लेके चल सकते हैं। और यहाँ पे कुछ, अ, बेसिकली हमारे पास जो है वो, अ, स्ट्रीमलिट की तरह आप फंक्शंस भी ऐड कर सकते हैं and there are many other things which you can add inside here. Let's see हमारे पास ये ऐप का पाई कैश हमारे पास चल रही है। लेट्स सी ये अभी तक रन क्यों नहीं की। Uh, it's taking some time I guess. मैं दोबारा से इसे रन करता हूँ। Flask under, let's see, uh, Flask run. Okay, it is taking some time. Meanwhile हम कोड पे चलते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे running this Flask app starts a web server that when accessed usually at this will display the ADA plots for iris datasets. So it is taking some time. मैं यहाँ पे से पूछ लेता हूँ how to run the server. The app is taking so much time to run. देखते हैं ये हमें क्या कहते हैं। Okay. If your Flask app is, uh, taking long time to run, it might be due to the several factors such as the complexity of the data processing and the performance and the machine where the server is running. However, running a Flask server, especially for development purposes, is generally straightforward and should not inherently cause significant delays and less operations. Okay, no problem. तो हमने Flask app, before running the Flask app, set Flask app environment variable. Okay, वो हमने already कर दिया था। On Windows, run Flask application, Flask run. Command to start the server, just type flask run in your terminal. Already did that. It's not still working, but it took some time. ये हमारे पास आ चुकी है। So मेरे में patience इस वजह से नहीं होता क्योंकि मैं live पढ़ा रहा होता हूँ। So sometimes we needed to work on this thing. ये जनाबे वाला हमारे पास अब ऐप जो है ये काम नहीं कर रही। You don't have authorization to view this page. क्यों नहीं भाई? Let's see. Reload, reload. Access was denied. Reason क्या है? यहाँ पे एक रीज़न आई है कि हमारे पास एन एस एक्सेप्शन आ गई है और ये ऐप किट के अंदर कोई इशू कर रही है। So terminate due to the uncaught exception, N S internal inconsistency reason, N S window should only be ओके, मेन थ्रेड के ऊपर चलनी चाहिए। मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ। एक एरर हमारे पास आई थी, हम इसको दोबारा से रन करने की कोशिश करते हैं and then we can follow the link. Again about it, so there is something wrong. यहाँ पे इसके अंदर कुछ रॉन्ग है, तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरी की पूरी एरर को, क्योंकि मुझे लग रहा है कि python 3.11 की बजाय हमें 3.8 करना चाहिए install, because it's, it is showing something. Okay, ये वाला हमारे पास एरर आ रहा है। So user warning, starting a matplotlib outside of the main thread will likely fail. Okay, so there is something wrong with matplotlib. तो हम क्या करते हैं, इसको मैं ओपन करता हूँ, चैट जीपीटी साहिबा से पूछते हैं कि जी ये क्या गलती है। अब वो ये ना कहे कि दिल गलती कर बैठा है, but we will see that in a minute कि हमें ये क्या एरर पकड़ाती हैं। That message you are encountering suggests that there is an issue related to threading, particularly matplotlib trying to create a GUI window outside. Okay, use egg backend for matplotlib. Okay जी, कहते हैं ये वेरी बिगिनिंग में ये वाली लाइनें जो हैं इसे ऐड कर दें, कर देते हैं। हमारा क्या जाता है भाई, तो कोड के अंदर मैंने स्टार्ट में लाइनें पेस्ट कर दी हैं। अब दोबारा वापस जाते हैं अपने कोड के ऊपर। लेट्स सी, इसको सेव करने के बाद अगर हमारे पास ये रन करती है। Okay, let's see now if it works fine. ना भी चली कोई नहीं, इसका हल ढूंढ लेंगे। Still not working. फॉलो किया ये लिंक को, not working. Okay, so the error was with Google Chrome और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास जो है वो ऐप जो है वो रन कर रही है। गूगल क्रोम ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਸੀ ਭਾਜੀ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਵੀ ਗੂਗਲਾ, गूगल को बंदा क्या कहे, गूगल क्रोम को, ये अक्सर औकात मेरे साथ ऐसे ही पंगे करने लग जाता है कैशे सर्वर्स को, कैश सर्वर्स को लेके। खैर मैं आपको दिखाता हूँ जनाबे वाला, हमारे पास जो फाइनल ऐप है वो कुछ इस तरीके से बनी है। तो exploratory data analysis of iris data set, तो ये हमारे पास चार हमने प्लॉट जो हैं यहाँ पे शो किए हैं, and here you can see कि हमारे पास ये प्लॉट, अ, सामने आ चुके हैं। So the, the server function for Google Chrome was not working क्योंकि उसने किसी चीज़ को कैश कर लिया था, इस वजह से ये हमारे पास नहीं रन कर रहा था। Now you can see it's working fine और हमारे पास एक ऐप बन चुकी है which is a kind of simple dashboard. You can do a lot of things, लेकिन बेसिकली आप इस तरीके से इस पर काम कर सकते हैं। मैं अपने कोड पे आपको लेके जाता हूँ और यहाँ पे इसको मैं कंट्रोल सी करके कैंसिल करता हूँ। अब हमने क्या करना है आने वाले दिनों के अंदर, ये सारे के सारे फंक्शंस जो flask का नेम क्यों है, ये हम डिफाइन कैसे करते हैं फंक्शन, ये तो हमने सीख लिया है। एन रूट का क्या मतलब है, कहाँ से हम ऐप को चला सकते हैं, और हम इंडेक्स क्यों रन करते हैं, और इंडेक्स के अंदर हमारे पास ये इंडेक्स एच टी एम एल का क्या रोल है जो रेंडर अंडरस्कोर टेम्पलेट के अंदर है, which we already are pasting here. तो हमारे पास मल्टीपल फोल्डर्स बनाते हैं, जैसे हमने टॉमल फाइल बनाई थी स्ट्रीमलिट की, इसी तरीके से इसमें बनाएंगे। और यूजुअली अगर आपकी ऐप काम नहीं कर रही तो most probabilistic, uh, issue could be कि आपका गूगल क्रोम मसले कर रहा है। तो गूगल क्रोम को थोड़ा सा समझा लिया करें, उसको रीस्टार्ट कर लिया करें। मैं नहीं कर सकता, मेरे पास इतनी ज़्यादा टैब्स ओपन होती हैं, but on the other side I tried with Safari, जो हमारे पास मैकबुक के अंदर एक सिस्टम होता है, उसके ऊपर ये काम कर गया। अब आपने क्या करना है, कोशिश ये करनी है जितनी भी हमने स्ट्रीमलिट पे ऐप बनाई हैं इनको कन्वर्ट करें flask के अंदर। मुझे पता है कि ये बहुत हेक्टिक काम होगा, आप मैक्सिमम तीन से चार ऐप्स भी ट्रांसफ़र कर लेंगे, that would be nice. कैसे, कहाँ पे पड़ी हैं सारी की सारी ऐप स्ट्रीमलिट की? अगर आप ये तेरह नंबर फोल्डर के अंदर जाएंगे तो ये हमारे तेरह टोटल प्रोजेक्ट्स यहाँ पे पड़े हुए हैं। आप इनमें से कोई पाँच छः उठाएं और स्ट्रीमलिट की बजाय इसको flask के अंदर बना के देखें किस तरीके से बनती है। आपके पास कस्टमाइजेबिलिटी भी ज़्यादा है और आपके पास डिफरेंट किस्म की जो, अ, फ्लेक्सिबिलिटी है वो भी ज़्यादा है। इसी के साथ ही जो आज का लेक्चर है यहाँ पे मैं फिनिश करता हूँ। कल से दोबारा आपको इंशाल्लाह एक एडवांस लेवल पे flask का ट्यूटोरियल मिलेगा, and then you will see in the next video कि हम किस तरीके से flask को लेके चलते हैं। और मैं आपको बड़ी बेसिक से ही आगे लेके चलने वाला हूँ, जैसे हम installation से भी पहले इंट्रोडक्शन से स्टार्ट किया है। flask के ऊपर इंशाल्लाह हम थोड़े दिन लगाएंगे, इसको सीखेंगे, then we will move toward Django. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें, इससे बड़ा फ़ायदा होता है। अगर आप नहीं करते, बिलीव मी, वो कहते हैं ना, दुख होता है यार, क्योंकि ज़ाहिर बात है अगर ये सारे का सारा कोर्स आपको मिल रहा है, that's it, ये एक लाइक बनता है ये वाला, ठीक है। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, see you in the next video.